Hello everyone, this is Urvashi Rai and I welcome you all on my YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं हमारे क्लास टेंथ मैथ्स के एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर को, जो है अर्थमेटिक प्रोग्रेशन। अब ये जो चैप्टर है ये आप स्टूडेंट्स के लिए क्लास टेंथ में बिल्कुल नया है, इसीलिए आपको थोड़ा सा शायद न्यू और डिफिकल्ट भी लगता है क्योंकि इसका कॉन्सेप्ट बिल्कुल नया है। बट ये चैप्टर अगर आप इसका कॉन्सेप्ट समझ जाओ कि आखिर ये अर्थमेटिक प्रोग्रेशन है क्या चीज़, क्या डेफिनेशन होता है और कब हम कहेंगे कि कोई भी हमारी जो सीरीज है वो अर्थमेटिक प्रोग्रेशन है। अगर आप इन कॉन्सेप्ट्स को समझ जाओ तो इस चैप्टर के क्वेश्चंस आपको बहुत ही आसान लगने लगेंगे। क्लियर? तो स्टार्ट करते हैं आज की class with the introduction of the term arithmetic progression. Arithmetic progression की बात करें तो ये एक लिस्ट ऑफ नंबर होता है, ठीक है। कैसा list of number? Just suppose हमारे पास कुछ नंबर्स हैं, जैसे कि हो गया टू, इसी तरह से है फोर, सिक्स, इस तरह से मान लीजिए मैंने आपके सामने कुछ नंबर्स लिख दिए और कहा कि कोई एक पर्टिकुलर कंडीशन है जिसको ये लिस्ट फॉलो कर रही है, ठीक है। कुछ ऐसी कंडीशन है जिसके वजह से मैंने इन सारे नंबर्स को एक साथ रखा है। तो आप क्या करोगे, आप डिसाइड करना शुरू करोगे ना, मतलब कि किस बेसिस पे इनको एक साथ रखा गया होगा। तो दो तीन कॉमन चीजें आपको इसमें दिख सकती हैं। पहला तो ये कि ये एक इवन नंबर का ग्रुप है। इवन नंबर का ग्रुप मतलब वो सारे नंबर्स जो टू से डिविजिबल हो, ठीक है। हम टू को टू से डिवाइड कर सकते हैं, डिवाइड हो जाएगा, मतलब कंप्लीटली डिवाइड हो जाएगा। इसी तरह से फोर भी टू से डिवाइड होता है, सिक्स, एट, टेन। यहाँ इस लिस्ट में जितने भी नंबर्स लिखे गए हैं ये सारे ही नंबर्स क्या हो रहे हैं, टू से डिवाइड हो रहे हैं, ठीक है। इनको आप divisible of divisible by two भी लिख सकते हो, कह सकते हो इस लिस्ट को, ठीक है। इसी तरह से आप ऐसा भी कह सकते हो कि all these numbers are multiples of two. Clear? तो इस तरह से इसी एक लिस्ट को मैंने दो तीन तरीके से अलग-अलग नाम दे दिया और कहा कि इस बेसिस पे हम इन नंबर्स को एक साथ रख सकते हैं, ठीक है। तो अर्थमेटिक प्रोग्रेशन भी एक्चुअल में एक नंबर्स का ही लिस्ट है, बस उसका जो कंडीशन होता है कि कब हम किसी भी लिस्ट को कहेंगे कि वो अर्थमेटिक प्रोग्रेशन है, यही बात हमें इस पूरे चैप्टर में समझनी है, ठीक है। तो अर्थमेटिक प्रोग्रेशन का सिंपल सा डेफिनेशन होता है that it is a list of numbers in which each term is obtained by adding a fixed term to the preceding term. यानी ये जो अर्थमेटिक प्रोग्रेशन होता है ये उन नंबर्स का लिस्ट होता है जिसमें हमें हर नेक्स्ट टर्म तब मिलता है जब हम पीछे वाले टर्म में कोई एक फिक्स्ड नंबर ऐड कर दें, ठीक। यानी कि अगर टू हमारा यहाँ पे देखो, ये जो नंबर्स लिखे हुए हैं ना कॉमास देके, इन नंबर्स को हम कहते हैं टर्म। जैसे ये टू भी एक टर्म है, फोर भी टर्म है, सिक्स, एट, टेन, ये सारे नंबर्स जो इस लिस्ट में आ रहे हैं इन सारे नंबर्स को हम कहते हैं कि ये सब एक एक टर्म है, ठीक है। तो अर्थमेटिक प्रोग्रेशन एक्चुअल में उन नंबर्स का लिस्ट होता है जिसमें अगर हमें नेक्स्ट टर्म चाहिए ना, जैसे फोर के बाद सिक्स चाहिए तो हमें इस फोर में कुछ ऐड करना है। इसी तरह से हमें सिक्स के बाद एट चाहिए, मतलब जो भी नेक्स्ट टर्म आए तो हर बार नेक्स्ट टर्म को जानने के लिए हमें पीछे वाले टर्म में कुछ ऐड करना पड़ता है, ठीक है। पीछे वाला टर्म यानी प्रीवियस टर्म, टेन का प्रीवियस एट, एट का प्रीवियस सिक्स, ठीक। तो जब भी हम आगे जाएंगे यानी इसमें आगे जाते जाएंगे ना, हमें नेक्स्ट टर्म को जानने के लिए इसके जस्ट प्रीवियस वाले टर्म में कुछ ऐड करना होता है। अब किस चीज़ का एडिशन करते हैं, तो ये एक नंबर होता है, ठीक है। जो नंबर हम हर बार ऐड करते हैं ना, इसे कहते हैं कॉमन डिफरेंस। क्लियर? जैसे यहाँ पे ये जो टू है इस लिस्ट में, ये सबसे पहला टर्म है, इसी से तो लिस्ट स्टार्ट हो रहा है ना। तो ये जो टू होता है इसे हम सिंपल टर्म्स में फर्स्ट टर्म कहते हैं, ठीक है। फर्स्ट पोजीशन पे है वो। So this two is actually first term here, और इस फर्स्ट टर्म को हम अर्थमेटिक प्रोग्रेशन में मैथमेटिकल टर्म्स में अल्फाबेट ए से डिनोट करते हैं, ठीक है। अब टू से फोर जाने के लिए हमें टू का एडिशन करना पड़ा, right. Two plus two is four. Four से सिक्स जाने के लिए भी हमने क्या ऐड किया, टू को ऐड किया। सिक्स से एट जाने के लिए भी हमने टू को ऐड किया। एट से टेन जाने के लिए भी हमने टू को ऐड किया। तो अर्थमेटिक प्रोग्रेशन एक्चुअल में उन नंबर्स का लिस्ट होता है जिसमें हर बार नेक्स्ट टर्म को पाने के लिए हमें एक नंबर को ऐड करना होता है और वो टर्म फिक्स होता है। ऐसा नहीं है कि हम टेन में कोई भी नंबर ऐड कर देंगे, हम हर बार पीछे वाले टर्म में एक फिक्स्ड नंबर ही ऐड करेंगे। यानी ये जो डिफरेंस है, जैसे यहाँ पर फोर्टीन हो गया, नेक्स्ट टर्म आया सिक्सटीन, तो अगर किसी भी दो लगातार यानी कॉन्जिक्यूटिव टर्म्स का आप डिफरेंस निकालो, कॉन्जिक्यूटिव में भी बाद वाले में से पहले वाले को माइनस करो, तो ये जो इनका डिफरेंस आता है ना, ये हमेशा सेम आता है। इसीलिए जो ये नंबर हम हर बार ऐड कर रहे हैं, जो कि यहाँ पर टू है, इसे कहते हैं डिफरेंस, और ये पूरे सीरीज में कॉमन है, इसीलिए इसे सिंपल सा नाम दिया जाता है कॉमन डिफरेंस, और इसे डिनोट करते हैं हम अल्फाबेट डी से। क्लियर? तो इसी तरह से ना आप कोई भी अर्थमेटिक प्रोग्रेशन बना सकते हो, ठीक। ऐसा कुछ नहीं है कि यही एक सीरीज है जो अर्थमेटिक प्रोग्रेशन है। मान लीजिए मैंने आपको बोल दिया कि आपके पास एक टर्म है, first term of a series that is five, और उस सीरीज का जो कॉमन डिफरेंस है वो है थ्री। तो अब आपको ना कुछ नहीं करना है, ऐसा कुछ नहीं है कि ये नया है, आपको पता है फर्स्ट टर्म ये है, आपको पता है हर बार नेक्स्ट टर्म को पाने के लिए हमें इसमें क्या ऐड करना होता है, जो इनके बीच का डिफरेंस है वही ऐड कर दो, है ना। नेक्स्ट टर्म के लिए हम फिर से इस डी को ऐड कर देंगे, दैट विल बी इलेवन। फिर से नेक्स्ट टर्म के लिए हम इस थ्री को ऐड करेंगे, दैट इज फोर्टीन। तो इस तरह से आपको अगर फर्स्ट टर्म दे दिया जाए और टर्म्स के बीच का डिफरेंस यानी कॉमन डिफरेंस दे दिया जाए, तो आप खुद से अर्थमेटिक प्रोग्रेशन क्रिएट कर सकते हो। तो अर्थमेटिक प्रोग्रेशन बेसिकली उन सारे लिस्ट को कहते हैं जो ये कंडीशंस फॉलो करे, यानी उनके बीच के किसी भी दो कॉन्सिक्यूटिव टर्म का बस जो डिफरेंस है वो हर बार सेम आए। आई होप इतनी बातें क्लियर है। अब हम कुछ एग्जांपल्स देख लेते हैं ताकि ये अर्थमेटिक प्रोग्रेशन का जो कॉन्सेप्ट है ये हमारे लिए और क्लियर हो जाए। जस्ट सपोज आपके पास कोई सीरीज है जिसका आपको फर्स्ट टर्म पता है और आपको उसका और जस्ट सपोज कॉमन डिफरेंस जो है वो पता है, ठीक है, that is A is equal to ten and D is equal to four. अब आपको अगर अर्थमेटिक प्रोग्रेशन बनाना है तो ये टेन तो आपका फर्स्ट टर्म है, यानी इसी से आपकी सीरीज स्टार्ट होगी। डी का मतलब हो गया कि ये जो इसके बाद जो भी टर्म आएगा उसके और इस टर्म के बीच में जो डिफरेंस है वो फोर है, यानी अगर हम टेन में फोर को ऐड कर दें तो हमें हमारा नेक्स्ट टर्म मिल जाएगा। इसी तरह से जब हम फोर्टीन में फोर को ऐड करेंगे तो हमें नेक्स्ट टर्म मिलेगा। इसी तरह से हम जितने टर्म्स चाहें इस सीरीज के फाइंड आउट कर सकते हैं, ठीक है। और इन सारे ही टर्म्स में आपका जो कॉमन डिफरेंस है वो सेम है, इसीलिए ये सीरीज क्या है, एक अर्थमेटिक प्रोग्रेशन है, जिसे हम शॉर्ट में एपी भी कहते हैं। क्लियर। अब हम समझते हैं कि अगर हमें एक सीरीज दे दी जाए तो हम कैसे डिसाइड करेंगे कि वो सीरीज एक अर्थमेटिक प्रोग्रेशन को रिप्रेजेंट कर रही है। अब आपके सामने यहाँ पर एक क्वेश्चन है, which of the following are APs, यानी ये जो सीरीज दी हुई है दोनों क्वेश्चंस, इसमें आपको डिसाइड करना है कि कौन सी सीरीज अर्थमेटिक प्रोग्रेशन है और कौन सी नहीं है। तो देखो अगर हम देखें हमारा जो ये फर्स्ट सीरीज है टू फोर एट सिक्सटीन, इसमें हम क्या करेंगे कि ये जो हमारे टर्म्स है ना, ठीक है, मैंने बताया कि अर्थमेटिक प्रोग्रेशन कोई भी सीरीज तब होती है जब उसके कॉन्जिक्यूटिव टर्म्स के बीच का डिफरेंस सेम हो। तो यहाँ पे जो हमारा, अ, फर्स्ट टर्म है वो है टू, जिसको हम ए से लिख सकते हैं, ठीक है। सेकंड टर्म क्या है, फोर, तो फोर और टू के बीच का जो डिफरेंस है वो फाइंड करेंगे हम, ठीक। सो दिस इज टू, यानी इनके बीच का जो, इन दोनों टर्म्स के बीच का डिफरेंस आया है वो टू। इसी तरह से अब हम फोर और एट के बीच का डिफरेंस चेक करेंगे, so that will be eight minus four, that is four. Clear. तो ये जो डिफरेंस आया है यहाँ पे, ये तो फोर का डिफरेंस आ गया, और हमने पढ़ा है कि एपी में जो डिफरेंस होता है उसे कहते हैं कॉमन डिफरेंस, क्योंकि वो हर दो टर्म्स के बीच का डिफरेंस जो होता है अर्थमेटिक प्रोग्रेशन में सेम आता है। अगर आपको एक भी कंडीशन ऐसी मिल गई कि देखो यहाँ पे डिफरेंस तो सेम नहीं है, तो दैट मीन्स ये वाली सीरीज अर्थमेटिक प्रोग्रेशन में नहीं है। क्लियर। अब हम देखते हैं सेकंड क्वेश्चन, यहाँ पर भी हम सेम काम करेंगे, ठीक है। हमेशा सेकंड वाले टर्म से फर्स्ट वाले टर्म्स को माइनस करेंगे और चेक करेंगे कि इनके बीच में डिफरेंस कितना आ रहा है। So here the difference is minus four.
अब इसी तरह से हम ये जो थर्ड टर्म है और ये जो हमारा फोर्थ टर्म है, इनके बीच का डिफरेंस निकालेंगे। सो दिस इज एक्चुअली, ये देखो ये माइनस एट नंबर था, ठीक, और यहाँ पे माइनस फोर, इन दोनों के बीच का डिफरेंस हो रहा है ना, इसीलिए माइनस ऑफ माइनस फोर लिखेंगे। एंड we know कि जब हम सब्ट्रैक्शन uh, करते हैं, एडिशन करते हैं, ऐसा कोई भी कंडीशन हम अप्लाई करते हैं तो माइनस माइनस क्या हो जाता है, प्लस हो जाता है। So this is actually minus eight plus four. और जब डिफरेंस होता है, मतलब जो टर्म्स होते हैं जिनके बीच में आप एडिशन कर रहे हो, अगर एक टर्म नेगेटिव हो जाए तो उनके बीच में हमेशा सब्ट्रैक्शन होता है, ठीक है। So the result will be four. और दोनों ही नंबर्स में जो भी बड़ा नंबर होता है उसका साइन लग जाता है। यहाँ पे एट बड़ा है तो इनके बीच में कॉमन डिफरेंस आ गया माइनस फोर। अब हम श्योर होने के लिए एक बार और चेक कर लेते हैं, क्या नेक्स्ट दो टर्म्स के बीच का डिफरेंस भी माइनस फोर है। So this is minus twelve plus eight that is equal to minus four. यहाँ पे भी जो दो टर्म्स थे इनके बीच का डिफरेंस माइनस फोर आ गया। तो हमें क्वेश्चन में बस यही चार, चार टर्म्स दिए हुए हैं और इसके बाद ये जो है डॉट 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 का मतलब ये सीरीज चलती जा रही है। तो इतना सफिशिएंट है ये चेक करने के लिए कि इनके बीच का जो डिफरेंस है, ठीक है, कॉमन डिफरेंस वाला कंडीशन वो फॉलो हो रहा है, यानी ये सीरीज एक अर्थमेटिक प्रोग्रेशन है। क्लियर? अर्थमेटिक प्रोग्रेशन पे बेस्ड कुछ क्वेश्चंस तो हमने देख लिए। अब हम समझते हैं कि आखिर ये अर्थमेटिक प्रोग्रेशन जो कॉन्सेप्ट है इसका यूज कहाँ होता है। तो जब भी हमें कुछ ऐसी चीज़ें चाहिए होती है ना, जब हमें कुछ टर्म्स के बीच में डिफरेंसेस को सेम रखना होता है तो हम अर्थमेटिक प्रोग्रेशन का यूज़ करते हैं, ठीक है। जैसे मान लेते हैं कि आपके पास एक थर्मामीटर है, ठीक है, उस थर्मामीटर पे अगर आप देखो तो टेम्परेचर इस तरह से रहता है, ten degree Celsius, twenty degree Celsius, thirty degree Celsius. तो यहाँ एक्चुअल में क्या हो रहा है, इन टर्म्स के बीच में जो डिफरेंस है वो सेम ही तो है, ठीक। इसी तरह से मान लेते हैं कि टाइम की बात करते हैं, अगर हमें फाइव मिनट्स के इंटरवल पे कोई काम करना है, ठीक है, जैसे सपोज आपको कोई बेल रिंग करनी है और आपको कहा गया है कि आप उस बेल को टेन टाइम्स रिंग करो और वो हर बार फाइव मिनट के इंटरवल पे रिंग होनी चाहिए, ठीक है। तो जैसे सपोज आपने फाइव बजकर टेन मिनट्स पे वो शुरू किया, ठीक, तो अब नेक्स्ट टर्म क्या होगा, नेक्स्ट टाइम कब आप रिंग करोगे, फाइव फिफ्टीन पे, next time five twenty, again five twenty five. तो हर बार आप फाइव मिनट्स के इंटरवल पे जो बेल है उसको रिंग कर रहे हो, तो यहाँ जो डिफरेंस है टाइम का वो क्या है, फाइव मिनट। तो अर्थमेटिक प्रोग्रेशन बेसिकली ऐसे ही कॉन्सेप्ट में यूज होता है जब हमें किसी भी चीज़ को कोई भी एक फिक्स्ड पीरियड ऑफ टाइम पे करना होता है, ठीक है। इसी तरह से ये तो कोई काम हो गया। अब जैसे सपोज आपके घर में शायद इस तरह का लैडर होगा, ठीक है, इस तरह का एक लैडर आता है ना जिसका जिसके जो दोनों साइड के आर्म्स होते हैं इनके बीच का डिफरेंस जो है वो इंक्रीज करते जाता है, ठीक है। तो अब ये रैंडमली ऐसा नहीं है कि ऊपर के बाद एक एक साइड का जो लेग है इसका ऐसे हो गया और एक साइड का लेग स्ट्रेट हो गया, नहीं, इनके बीच का जो डिफरेंस होता है ना वो एक प्रॉपर वे में इंक्रीज करता है, ठीक है। तो यहाँ पे भी अर्थमेटिक प्रोग्रेशन का ही यूज होता है, ठीक है, क्लियर है। तो ये जो इनके बीच में इंक्रीज होने का जो अभी रेशियो है ना वो सेम रहता है। तो अर्थमेटिक प्रोग्रेशन का यूज ऐसे सारे बेसिस पे होता है, ठीक है। आई होप आज की क्लास में आपको अर्थमेटिक प्रोग्रेशन का सारा कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा। नेक्स्ट पार्ट ऑफ वीडियो में हम एनथ टर्म जो होता है, यानी किसी भी अर्थमेटिक प्रोग्रेशन में अगर हमें कोई भी रैंडम पोजीशन के टर्म को फाइंड करने के लिए कह दिया जाए तो हम कैसे फाइंड करते हैं इसको सीखेंगे। आज के लिए बस इतना ही। आई होप आपको सारी बातें समझ में आई होंगी। अगर आपको किसी भी कॉन्सेप्ट में कोई भी डाउट है तो आप अपने क्वेश्चंस को कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Till then thank you and stay tuned to my channel.